स्टार भारत पर टेलीकास्ट होने वाला radha krishna की कहानी में फिलहाल सामने राधा की जिंदगी में घोल दिया है ऐसा जहर जिसकी वजह से बेचारी राधा रानी बहुत ज़्यादा परेशान नजर आ रही हैं। आज रात के एपिसोड में आप देखेंगे कि पूरी द्वारका नगरी बर्फ़ से ढक जाएगी, सब लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान होंगे, लेकिन कृष्ण किसी की भी मदद नहीं कर पाएंगे। यहाँ कृष्ण राधा से ये कहते आएंगे नज़र कि वो कुछ भी नहीं कर सकते, सब कुछ राधा के ऊपर ही निर्भर है। राधा को ही पता है कि उसे कैसा कर्म करना है जिसकी वजह से ये सब कुछ ठीक होगा। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि साम्भ जामवंती को लेकर के समुद्र तट पर आ जाएगा और वो समुद्र देव को अपने वश में करने के लिए अपनी माँ से कहता आएगा नज़र कि अब मैं ऐसी तपस्या करूँगा कि ताकि समुद्र देव मुझे वरदान दे और वो मेरे वश में हो जाए, इसीलिए मैं जल में डुबकी लगा रहा हूँ और साथ ही साथ मैं चंद्रदेव को भी अपने वश में करने के लिए महातप करूँगा। दूसरी तरफ साम्भ के इस छल को द्वारका के लिए हित साबित करने के लिए लक्ष्मणा चाल चलती है और वो सबको इकट्ठा करती है और कहती है कि आर्य साम्भ, देखिए आप सबके द्वारका को बचाने के लिए राधा ने जो गलती की है उसे सुधारने के लिए क्या करने जा रहे हैं। वो खुद अपने प्राणों की रक्षा ना करते हुए जल में जाकर के महातप करेंगे ताकि द्वारका पर कोई भी अड़चन ना आए। दूसरी तरफ जैसे ही राधा को साम्भ की इस हरकत का पता चलता है वो भागते दौड़ते आती हैं और कहती हैं कि साम्भ रुक जाओ, तुम्हें द्वारका को बचाने के लिए ऐसा कुछ भी करने की कोई आवश्यकता नहीं है। लेकिन साम्भ राधा की एक नहीं सुनते और उन्हें इग्नोर करके समुद्र में डुबकी लगा देते हैं। यहाँ पर साम्भ को कुछ भी नहीं होगा क्योंकि जितनी शक्तियाँ साम्भ में इस वक्त हैं और ना ही उससे उनकी जीवन को कोई आहत पहुंचेगी और ना ही उनके शरीर को। लेकिन जैसे ही साम्भ समुद्र में डुबकी लगाकर गायब हो जाएंगे, सब कोई परेशान नजर आएगा और द्वारकावासी राधा को ही दोषी ठहराने लगेंगे और कहेंगे कि जब से राधा यहाँ आई है तब से ही सारी परेशानियाँ शुरू हो गई हैं। तो यहाँ द्वारकावासियों को और भी ज़्यादा भड़काने के लिए लक्ष्मणा आग में घी डालने का काम करेंगे और कहेंगे कि राधा, हमने आपसे कहा था कि आप द्वारका छोड़कर चले जाइए, लेकिन आपको तो यहीं रहना है। आप जब तक यहाँ रहेंगी तब तक हम सब और पूरी द्वारिका इसी तरह से कभी प्रलय तो कभी कुछ ना कुछ घटित होता रहेगा और सारी जनता यहाँ पर जूझती रहेगी। दूसरी ओर आप देखेंगे कि राधा परेशान होंगी तो वहीं बलराम श्री कृष्ण के पास जाएंगे और कहेंगे कि सामंतक मणि तुम्हें पता है सामने ही चुराई है, फिर भी तुमने क्यों कुछ नहीं किया कान्हा, और क्यों कुछ नहीं कर रहे हो। कृष्ण बलराम दाऊ को समझाने की कोशिश करेंगे और कहेंगे कि ये मेरा कर्म नहीं है दाऊ, मैंने आपसे मणि को संभालने के लिए कहा था, लेकिन आपका दायित्व अब यही कहता है कि आप ही सामंतक मणि ढूंढें, क्योंकि ये ज़िम्मेदारी मैंने आपको दी थी। दूसरी ओर राधा बहुत ज़्यादा परेशान होंगी और वो नारायण के पास जाने के लिए सोचेंगी। तो अपनी साम्भ तपस्या पूर्ण करेगा और तपस्या करते करते वो बर्फ़ में हो जाएगा और महादेव के ऊपर जो चाँद होगा, उनके सर के ऊपर जो चंद्रमा लगा है वो बहुत ही ज़्यादा चमकने लगेगा, उसकी चमक बढ़ जाएगी, जिसे देखकर गौरी माता को चिंता होगी और वो महादेव से ये पूछती आएँगी नज़र कि प्रभु, अगर साम्भ ने अपनी तपस्या पूर्ण कर ली तो क्या आपके शीश में जो चंद्रदेव विराजमान है वो उसके पास चले जाएँगे? क्या साम्भ की इस उद्दंडता से चंद्रदेव आपसे अलग हो जाएँगे? तो महादेव कहते हैं कि हाँ, मैं इस बारे में कुछ नहीं कह सकता, लेकिन रुद्र रूप है मेरा साम्भ, वो मेरा अंश है, तभी तो प्रलय मचा रहा है, तभी तो वो राधा के साथ दुर्व्यवहार कर रहा है। मैं इसमें कुछ भी नहीं कर सकता क्योंकि ये नियति है और मैं नियति के आड़े नहीं आ सकता। राधा रानी बहुत ही ज़्यादा परेशान होती हैं, वो मन ही मन नारायण को पुकारती हैं और कहती हैं कि मेरी मदद कीजिए नारायण। लेकिन वहाँ पर नारायण नहीं आते, स्वयं श्री कृष्ण राधा के समक्ष आ जाते हैं और कहते हैं कि तुम चिंता मत करो, अपने अंदर के प्रेम को जगाओ राधा, और तुम जो कुछ करोगी वो सही होगा। तुम चिंता मत करो, इस समय तुम्हें सिर्फ कर्म करना है और तुम्हें सही क्या है गलत क्या है ये तुम्हें चुनना है। राधा बहुत ज़्यादा कृष्ण से आस लगाती हैं और कहती हैं कि तुम तो कम से कम मेरी मदद करो। तो श्री कृष्ण साफ इनकार करते हुए कहते हैं कि राधा, अब मैं भी तुम्हारी इसमें कोई सहायता नहीं कर सकता, जिसे सुनकर राधा का क्रोध आता है और वो कहती हैं कि अगर तुम्हें सहायता करनी ही नहीं है तो तुम मेरे पास आए ही क्यों थे कृष्ण। ये कहकर राधा वहाँ से चली जाती हैं और राधा नारायण के शरण में चली जाती हैं और हाथ जोड़कर नारायण को अपनी समस्या बताने लगती हैं और उनका आवाहन करने लगती हैं। ये देख कृष्ण को बहुत ज़्यादा आहत पहुंचती है और राधा को परेशानी में देख श्री कृष्ण वहां से उदास होकर चले जाते हैं और यही हो जाएगा आज रात के एपिसोड का एंड। अब इसके बाद कौन सा बड़ा अनर्थ होने वाला है साम्भ की वजह से, ये आपको बताएंगे हम अगली रिपोर्ट में।